Morning fifth class, how are you? I am your Hindi teacher Mrs. Sonu Jain, Vidya Bal Bhavan school से। आज मैं आपको हिंदी व्याकरण का पार्ट दो वर्ण पढ़ा रही हूँ। इस पार्ट के पहले लेक्चर में हमने स्वरों के बारे में जानकारी ली थी। एक बार उसे रिकॉल कर लेते हैं। अब देखिए, आपको यह तो पता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है और इन्हीं वर्णों के समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला को दो भागों में विभाजित किया गया है, स्वर एवं व्यंजन। कौन से दो भाग? स्वर एवं व्यंजन में विभाजित किया गया है। आपको यह भी मालूम है कि स्वरों का उच्चारण करते समय हवा बिना किसी रुकावट के हमारे मुख से बाहर आती है, यानी कि उनके उच्चारण में कोई ज़्यादा प्रयास नहीं किए जाते, वह आसानी से बोल सकते हैं। हस और, और स्वर कितने प्रकार के होते हैं? स्वर होते हैं दो प्रकार के, ह्रस्व स्वर एवं दीर्घ स्वर। कौन कितने प्रकार के स्वर? ह्रस्व स्वर एवं दीर्घ स्वर। पता है ना आपको, ह्रस्व स्वर के उच्चारण में कम समय लगता है, जबकि दीर्घ स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगता है। आपको यह भी पता है कि हमारी भाषा या कोई भी अन्य भाषा है, दूसरी भाषाओं से, बोलियों से अपने आप में समाहित होती रहती है, उनमें अपने अंदर चेंजेस लेते आते हैं। जैसे कि अंग्रेजी का आ, आ स्वर है ना, इसके उदाहरण देखो, बॉल, कॉफ़ी, हॉल, डॉक्टर, इसमें अ की ध्वनि आपको आ रही है और इसको हम किस प्रकार से लिखते हैं ये भी आपको पता है। अनुनासिक, अनुस्वार, विसर्ग, इन सब के बारे में आप पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में। समझ में तो सब कुछ आ गया होगा। फिर आपको ये मात्राओं के चिन्ह दिखाए गए हैं। देखिए, अ के साथ कोई मात्रा नहीं है, जबकि आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, इन सभी के लिए मात्रा दी गई है। तीसरे कॉलम में देखिए, मात्रा रहित व्यंजन को हम किस प्रकार से दिखा सकते हैं। यहाँ पे देखिए, क के नीचे हलंत लगाया है। हलंत का प्रयोग मैंने बताया था आपको कि जिस वर्ण के नीचे हलंत लग जाता है उसका मतलब होता है स्वर के बिना, वह व्यंजन स्वर के बिना लिखा गया है। ठीक है, समझ में आया आपको? ठीक है, अब आप देखिए, यहाँ पे तो वही उदाहरण दिए हुए हैं कि अनुनासिक, अनुस्वार, विसर्ग और अध्वनियों का किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब चलिए, आज हम बात करेंगे विशेष रूप से व्यंजन के बारे में। स्वरों को आपने पढ़ा कि उनके बोलने में हमें कोई, हमारे मुख से कोई रुकावट नहीं आती हवा में, हवा निकलने की। लेकिन व्यंजन जब भी बोले जाते हैं, तब इनको बोलने में मुख से निकलती हुई जो वायु है, जो हवा है, वो मुख के किसी ना किसी भाग से टकराती है मतलब स्पर्श कर कर बाहर निकलती है। चाहे वह हमारा कंठ है, चाहे तालु है, चाहे जिह्वा है, कोई भी भाग है, दांत है, ओठ है, कुछ भी है, कहीं ना कहीं किसी ना किसी भाग से हवा टच होती है, रुकावट के साथ बाहर निकलती है तो हम उसे व्यंजन कहते हैं। एक बार व्यंजन की परिभाषा हम पढ़ लेते हैं। जो वर्ण स्वर की सहायता से बोले जाते हैं और जिनके उच्चारण में हवा मुख से कहीं ना कहीं टकराकर बाहर निकलती है, वे व्यंजन कहलाते हैं। यहाँ देखिए, ड़ और ढ, इन्हें भी व्यंजन की श्रेणी में लिया गया है। ठीक है, अब देखिए श, त्र, ज्ञ और श्र, ये संयुक्त व्यंजन है, लेकिन इन्हें हिंदी वर्णमाला में हमने स्थान दिया है संयुक्त व्यंजन के रूप में। अच्छा, एक और ध्वनि आती है बच्चों, ज और फ। ज बोल के देखिए, ज और फ, ये ज और फ के नीचे नुक्ता लगाने से बनती है और यह अरबी और फारसी भाषा से हिंदी भाषा में आई है। इनको लगा, इन शब्दों का, वर्णों का प्रयोग करने से शब्द का अर्थ ही बदल जाता है। जैसे एक उदाहरण मैं आपको देती हूँ, फ न फन, वो तो बन गया सांप का फन, उसका अर्थ, और एक जो है फन, नुक्ता वाला फ है और ना, इस फन का मतलब होता है हमारी कला, कोई भी काम करने की कला। मूर्तिकार का फन बहुत अच्छा है, है ना, मेरा फन गजब का है, ऐसे वाक्यों का प्रयोग वो करते हैं ना हम लोग। तो नुक्ता लगाने से शब्दों का अर्थ भी बदल जाता है और यह अरबी और फारसी ध्वनियों से, भाषा से ये ध्वनियाँ आई हैं हिंदी में। अच्छा, अब हम बात करते हैं संयुक्त व्यंजन के बारे में। श, त्र, ज्ञ, श्र, ये संयुक्त व्यंजन है और इनका प्रयोग कैसे किया जाता है, देखिए दो व्यंजनों को जोड़कर। देखिए त्र का देखिए उदाहरण, त और र, इसमें त के नीचे हलंत लगाया गया है, अर्थात त जो है स्वर के बिना है और र के साथ अगर उसे जोड़ देंगे हम तो बन जाएगा त्र। उदाहरण देखिए, पत्र, सत्र। श्र का देखिए, श और र, इन दो ध्वनियों को जोड़ा गया है, जबकि पहला व्यंजन स्वर रहित है और र स्वर सहित है। श्र, श्रीमान, श्रेय, श्रुतलेख, आप कुछ भी ऐसे शब्द ढूंढ सकते हैं, अपने आप नए शब्द बना भी सकते हैं। प्रयास कीजिए, घर में हैं आप, प्रयास कीजिए। दूसरे संयुक्त व्यंजन होते हैं बच्चों, जो अलग अलग व्यंजन एक साथ आ जाते हैं। जब दो अलग अलग व्यंजन एक साथ आते हैं तो भी संयुक्त व्यंजन बनते हैं। इसमें जो पहला व्यंजन होता है, वो अरहित यानी कि स्वर के बिना होता है, जबकि दूसरा व्यंजन स्वर के साथ होता है। उदाहरण देखिए, द और ध। द स्वर रहित है, जबकि ध स्वर सहित है। रहित का मतलब पता है ना, के बिना और सहित के साथ। ठीक है तो द और ध दत्त, बुद्धि शुद्ध। ऐसे अनेक उदाहरण आप ढूंढ भी सकते हैं, उन्हें अपनी अभ्यास पुस्तिका में आप लिख भी लीजिए। तो संयुक्त व्यंजन आपको समझ में आए, उसके बाद हम बात करेंगे अब द्वित्व व्यंजन के बारे में। द्वित्व व्यंजन यानी कि जब दो एक समान, ध्यान से सुनिए, एक समान व्यंजन इस प्रकार से जुड़ते हैं कि पहला व्यंजन तो स्वर के बिना स्वर रहित होता है और दूसरा व्यंजन स्वर के साथ यानी स्वर सहित होता है, तब हम उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं। देखिए जैसे ग और ग, पहला ग हलंत के साथ है यानी स्वर के बिना है और दूसरा ग पूर्ण है, क्या बना? गग, दिग्गज। स और स रस्सी। ऐसे और भी उदाहरण आप ढूंढकर अपनी पुस्तिका में लिखेंगे। अब हम बात करते हैं र। र मूल रूप से तो व्यंजन है एक, लेकिन इसको र का प्रयोग हम मात्राओं के रूप में भी कर लेते हैं। र की, र के चार रूप प्रचलित हैं, जिसमें पहले रूप में तो र सामान्य व्यंजन की तरह प्रयोग होता है, जब र अपने स्वतंत्र रूप में लिखा जाता है। इसको शब्द के आरंभ में, मध्य में या अंत में हम लगाकर प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जब दूसरे नंबर पे देखिए, जब र दूसरे वर्ण से जुड़ता है, यहाँ पर र को ध्यानपूर्वक देखेंगे, र के नीचे हलंत है, यानी कि स्वर के बिना र जब किसी दूसरे वर्ण के साथ जुड़ता है तब उसे शिरोरेखा के ऊपर लगाया जाता है। शिरोरेखा आपको मालूम है, जो अब हम शब्द लिखने के बाद एक लाइन खींचते हैं, उसे हम शिरोरेखा कहते हैं। शिरोरेखा के ऊपर लगाया जाता है। इसे हम रेफ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रेफ। सही है? जैसे उदाहरण देखिए, सूर्य निर्मल, इसमें र को शिरोरेखा के ऊपर लगाया गया है। थर्ड नंबर पे देखिए, जब स्वर रहित अन्य वर्ण, जब कोई दूसरा वर्ण स्वर के बिना र के साथ जुड़ता है, ठीक है, तब वह नीचे आ जाता है, उसको नीचे लगाया जाता है। देखिए, भ्रम प्रणाम, इसे हम पदेन र भी कहते हैं। ऊपर है रेफ र, तीसरे नंबर पर है पदेन र। पदेन र का एक और उदाहरण नीचे फोर्थ नंबर पे देखिए, ट और ड व्यंजन में र को इस प्रकार से जोड़ा जाता है। ध्यान से देखिए, ट्रक लिखते हैं आप, राष्ट्र लिखते हैं, है ना, किस प्रकार से र को बनाया जाता है ये भी देखिए, ये भी पदेन र का ही उदाहरण है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं वर्ण विच्छेद के बारे में। वर्ण विच्छेद यानी कि शब्द, जो शब्द का हमें वर्ण विच्छेद करना है उसके सभी वर्णों को अलग-अलग करके लिखना ही वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे किताब का देखिए, क ई त आ ब अ, किताब। ध्यानपूर्वक इसे देखकर आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में कम से कम 20 शब्दों का वर्ण विच्छेद घर बैठकर आप करेंगे। क्या होता है, सब कुछ समझ में आने के बाद भी कई बार हमारा उच्चारण ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है। इसी, इसका इसका सीधा प्रभाव आपके लेखन पर भी पड़ता है, क्योंकि अगर हम गलत बोलेंगे तो हम गलत ही लिखते हैं। इसीलिए उच्चारण हमें शुद्ध करना चाहिए। देखिए उदाहरण में विद्यार्थी या विद्यार्थी, कौन सा सही है? विद्यार्थी। जब हमारा उच्चारण सही होगा तब हम उसे लिखेंगे भी ठीक। तो आप घर पर रहकर कोई भी हिंदी का अखबार, कहानियों की पुस्तक, कोई भी हिंदी का आपको मटेरियल पढ़ने के लिए मिलता है, आप उसे शुद्ध रूप में थोड़ा तेज़ आवाज़ में पढ़ेंगे तो आपकी बोलने की क्षमता भी बढ़ेगी और उच्चारण भी स्पष्ट हो पाएगा। तो इस प्रकार से बच्चों आज आपका पाठ दो वर्ण पूर्ण हुआ। इस पाठ में आपने मुख्य रूप से वर्णों के बारे में पढ़ा है। वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर एवं व्यंजन। स्वरों का उच्चारण हवा के बिना किसी रुकावट के बाहर आती है मुख से, और व्यंजनों में हवा मुख के किसी न किसी भाग से टकराकर बाहर आती है। स्वर दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व एवं दीर्घ। ह्रस्व स्वर में उच्चारण में कम समय लगता है और दीर्घ स्वर में ह्रस्व से दोगुना समय लगता है। व्यंजनों में भी आपने संयुक्त व्यंजन और द्वित्व व्यंजन के बारे में अच्छे से समझा, र के विभिन्न प्रकारों के बारे में समझा, वर्ण विच्छेद के बारे में समझा। मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज का यह पाठ पूर्ण रूप से समझ में आया होगा। आपके जो भी प्रश्न हैं इससे संबंधित वो आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में नोट कर लीजिए। कक्षा प्रारंभ होते ही हम उनके विषय में बात करेंगे। Have a nice day.